तो आज हम लोग biology के नेक्स्ट हम पार्ट पढ़ेंगी इससे पहले वीडियो में आपने देखा होगा physics मैंने पढ़ाया physics का classes आप नहीं देखे होगा देख लीजेगा इससे पहले वीडियो मैंने जो इसमें biology solve कराया था आप सबको उसे भी आप इभी देख लीजए क्योंकि अभी आप class बहुत ही फासली तरीका से लेया है बहुत ही फासली लेए बहुत सरा cover करना है बहुत सारे चीज़ों को हम और उसके आप त्यारी का सकते हैं तो देखे लगातार वीडियो में प्रोवाइट करूँगा आप सबको लगातार देखते जाए एंड वीडियो को सेर करते जाए ठीक है वीडियो को सेर करते रहें दोस्तों के पास क्योंकि बहुत दिन गेप किया हूं मैं और साथ ही मैं चा जाएंगे और इसको डीटेल में बताऊंगा आप सबको ठीक है यहां पर आपका डिफ्रेंट्स यही रहता है बाकि कलास से कि आपको यहां पर थोड़ा डीटेल न बताया जाता है समझने के लिए ठीक है तो यहां पर देखे सब पहले क्या दिया है नाम पत्ति का दिया है तो देखे दी नाम पत्ति आपने सुना होगा जहां पर क्या होता है बताए जैसे कोई पौधा पौधा हो गया जानवर हो गया जिसमें दो सब्द अलग अलग होती है ठीक है समय रोलस लीनियस सुने होगे जैसे आपने सुड़ा होगा मैगनी फेरा इंडी का किसका वेगानिक नाम है देखिए यहाँ पर लिग देता हूं मैं मैंगी फेरा क्या है मैंगी फेरा इंडी का ऐसे बोलते हैं इसको क्या है यह तो यह आप जानते हैं कि यह आम का वेगानिक नाम है तो इसका पहला नाम क्या है देखें, मैगनी, क्या है मैगनी फेरा, ये क्या है पहला नाम है, और इंडि ये क्या है, जेनरेस जेकर जीनस बोलते हैं इसको ठीक है, और यहाँ पर इंडिका क्या है, तो इसी को यहाँ पर दूसरा नाम क्या है इंडीका इसी चीज को यहाँ पर दरसाता है जो पहला वाला है मैगनी फेरा और दूसरा है इंडीका इसी चीज को यहाँ पर दरसाता है इसी ओ कहा जाता है दीनाम पदती कहा जाता है ठीक है यहाँ पर समझ गए राइट असर क्या होगा तो देखें यह यहां पर आपका right answer जो होगा उप्योकत सभी आपका right answer हो जाएगा देखिए यहां पर किवल मुद्द के जाने वगाए एक naam right answer जो है चौथा वलापका right answer हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे यहाँ पर क्या सवाल दिया है आगे देखें फूलों की कलियां पतियों फूस्प वी वुजियोतक यहाँ पर दिया होए क्या होका याँफियों यहाँ पर प्रियास करें तो सबसे पहले समझें कि जो दिप्तिकालिता और दिप्तिकाल जिसे कहा जाता है या फिर दिप्तिकालिता जैसे भी तो यह जो है अभिक्रिया जीओ की जो है सारेरिक अभिक्रिया है क्या है सारेरी का विक्रिया है जो क्या होता है दीन या रात जो होती है इसकी लंबाई जितना होती है उसकी इतना होता है लंबाई तक होती है मतलब सारेरी का विक्रिया है ठीक है दिप्तिकाल पौधे है पौधे की जो विकास की प्रिक्तिक्रिया होती है उनके फूल के उन्हों क्या होता है लंबाई बढ़ता है फूल के लिए ठीक है फूल के लिए तो यहाँ पर दिप्तिकाल पौधों के लिए बता रहा है तो यहाँ पर आपका राइटनसर क्या होगा देखें यहाँ पर तीन चीज़ें में बाटा जाता है पहला वर्गे करित किया जाता है पहला देखे, पहला करते हैं कम दीन के पौधे, दूसरा होता है लंबे दीन के पौधे, बतब ज्याद़ दीन के पौधे, और तीसरा होता है दीन तठास पौधे, मतलब जो होते हैं, जिसमें फूल जो होता है, फूल के लिए होते हैं, इसमें प्रकास जो है, प्रकास के लि यह हो जाएगा ठीक है यहाँ पर आपका राइटन से सकेंड ला हो जाता है समझके इस परकार कोशन हमें सा बनते हैं इसको आप लिख लीजिए का अच्छे से क्योंकि इस परकार से हमें सा कोशन पूछे जाता है यहाँ पर राइटन से अपका पतियां हो जाएगा आगे देखें यहाँ पर इजी कोशन दिया है क्या है प्रोफेसर M.S. स्वामी नाथन को डैस के रूप में जाना जाता है स्वेत करांती, हरित करांती, लाल करांती, नीली करांती, क्या होगा राइट एंसर यहाँ पर बताने के प्रयास करें तो देखे यहाँ पर स्वामी नातन है इनको हरित करांती के नाम से जाना जाता है आप लोग जानते होंगे यहाँ पर आपका राइटन सरे वाला ग्रीन रेवल्यूशन आपका यहाँ पर राइटन सरे हो जागा हरित करांती यहाँ पर राइटन सरे हो जाता है आगे बढ़ते हैं आगे देखिए यहां पर सवाल क्या दिया है एक बिसिस्ट केंद्रक में क्रोमैटिन के कुछ छेतर सिथिल रूप से पैक ट्रांस्क्रिप्शनल रूप से अधीक सक्रिय और हलके से चिनित होते हैं जिन्हें डैस कहा जाता है तो आपने एक सुना होगा देखिए निकलियस हो गया और एक होता है यहां पर क्रोमैटिन बोलते हैं उसको इंटरफियस बोलते हैं क्या है क्रोमैटिन यह हो गया इस पर गर से रहता है और एक होता है जैसे ऐसे रहता है और ऐसे रहता है इसको बोलते हैं się cromosomes heterochromatin ठीक है? heterochromatin और जो ऐसे gol gol बना रहता है gol gol चलना टेप से बना रहता है उसको कहा जाता है यहाई से DNA निकलता है िए image में देख लेंगे आपसमझमान जाएका DNA निकलता हैं, तो देखे, यहां पर आपका क्या पुछ रहा है, तो यहां पर Transcriptional दिरूप से अधीक सक्रिय हो हलके, सक्रिय है, मतलब active होता है, तो यही पर आपको, जो है, जैसे Chromatin का अंदर क्या आता है, Chromatin का अंदर DNA आ गया, RNA आ गया और protein आ गया, यह चीजे होती एतो जोग्यु धोड़ु होता है सालेंट होता है और यहां पर लुद इंप क्रो मेंट होता है यह मतलब Eukoromatin क्या होता है तो वो होता है देखिए हेट्रो क्रोमेट्रिक है यह कहा silent होता है और यह जो होता है active होता है तो यहां पर आपका सक्रीय पुंचे ज़ा रहे है तो मतलब यह बोल आपका right and ser हो जाता है फिर राइट अन्से हो जाता है इस प्रकार से आपको पढ़िए गए इक्रोमेटिंग जो होता है कोसी का नाभी के भीतत जहें जीनोम का एक क्यात है सक्रिय भाग होता है यहाँ पर इसको बुल जाता है यह वाला को ठीक है यहाँ पर आपका तापमान है जो उबलता है कितने 100 अंसांटेगरेट पर पाने उबलता है ठीक है तो इससे कम 82 यहां पर दिया है 82 ए 99 के कोथनांग के ठीक नीचे तापमान प्रभोजन को पकाना नीमन में उस्पर क्या कहलाता है तो उबलना तो कहलाएगा ही नहीं प्रेसर क्यों कोड़ होगा है भाफ बन सकता है और यहां पर आपका सिमरिंग दिया हुआ है तो देखी जहां पर ऐसी बाते आती हैं मतलब 100 डिगरी या पर 200 से कम Fahrenheit, जो Fahrenheit है कुछ से कम पर अगर हम भोजन पकाते हैं, भोजन की तयारी करते हैं, भोजन बनाते हैं, तो उस पर करिया कहा जाता है, सिमरींग कहा जाता है, खाना पका रहे हैं, भाफ यहां पर नहीं है, यह नहीं है, हमारा सिमरींग हो जाएगा, ठीक है, यह होता है, जिस किसी भी जैसे liquid form होता है उसको उबाला जाता है यहां पर कम कौथनांसे कम पर तो वसोगा जाता है जैसे जैसे gas की छोटी law होता है सबसे कम तापमान कर देते हैं उपर में छोड़ा कम जलने लगता है या फिर इंडक्षन है जिससे electric stove है तो उसका तापमान को क्या करेंगे कम कर देंगे कम तापमान पर खाना हम बनाएंगे तो उसी को कहा जाता है यहाँ पर simmering कहा जाता है कम तापमान कर देना सबसे कम तापमान भोजन पकाने के त्यारी को यहाँ पर बोलते है simmering कहा जाता है ठीक है कम तापमार पर खाना भनाने को तो यह आपका राइटेंश हो जाता है आगे बढ़ते हैं देखे आगे सवाल यहाँ पर इसको थोड़ा से दिमाग लगाना है इसमें दो जानवरों को हम एक ही जाती का कम मान सकते हैं देखे यहाँ पर दे आए यदि वे एक जैसे दी साकुर्थ ये वे सभाविक परिसितियों में सोतंत रूप से संक्रण कर सकते हैं और क्या है प्रजनन संतिति को जन्म दे सकते हैं इस प्रकार के यहां पर आपका यहां पर आपका राइट एंसर जो लास्ट ला है यहां पर आपका बताया जाएगा यहां पर सभाविक परिसितियों में स चौथा और अपका डाइट एंसर हो जाता है आगे देखें यहाँ पर सवाल क्या दिया है यहाँ पर देखें पौधों में बहु गुडिता पॉली फेप्राइट इसके द्वारा प्रेदीत नहीं किया जा सकता तो यह जब हम polypeptide के स्रिंखला के बात करते हैं दीख कई सारे amino amino acid से क्या होता है यहाँ पर बना हुआ है एक तरह से कह सकते हैं इसको macromacule कह सकते हैं इसको एक तरह से ribosome द्वारा इसको divide के जाता है कोशी का एक polypeptide स्रिंखला बनाया जाता है इसको द्वारा ठीक है तो polypeptide जो होता है जैसे plant के बारे में पौधा के बारे में पढ़ेंगे तो plant polypeptide जो होता है सबसे छोटी आड़ो polypeptide होते हैं जो पौधी के जो होते है plant जैसे hydrolysis द्वारा पढ़े होंगे hydrolysis पढ़े होंगे यह सब चीज़े तो अल्य पॉलिफञवट यहां पर आपका जो है इये वला आपका सभी है यह भी सभी है तो मतलíst निमबू-पान येहा पर आपके ये यह यह वला और में पृट यह बर यहां पर यहां पर क्या होगा रॉट इंसर हो जाएगा ठीक है चौथ हय होने अब प्लियोफिलिक जोड के बनता है कैसे बनता है पॉलिपेटर सिंखला बनाने के लिए कौन से ऐसीड होते हैं इसको आप पढ़िए यहां पर आपका राइट असर आपका राइट असर हो जाता है आगे देखें यहां पर क्या दिया हुए निमली खीत में से किस पारेशितिक त पिरामीट को तो यह होता है जलिये पारेशितित अंत्र में पहे जाता है ठीक है जहां पर जिसे एक जलिये पारेशितित अंत्र होता है उसमें उत्पादक्ष होते हैं उनके पास क्या होता है कम बायोमास होता है तो फिर क्या करते हुए अब धिर धिर पिरामीट के रूप वो बनने लगते हैं उपर बनने लगते हैं तो इसी चीज को दरसाते हैं यहां पर जो जली है तो जली में आ जाता है समुद्र तो यहां पर आपका यह वाला राइट अंसर हो जाता है पहला वाला ठीक है समुद्र हो जाता है जैसे हम पोसक्तत्यों के उपर आते हैं तो जय यहां पर हो जाता है है यहां पर संचार के लिए जियो द्वारा प्रियो कि ये जैनुवलर रसायनिक पहचानी ये इसको कैसे पहचानी इसको देखे यहां पर किवल अन्यों जैसे अन्योन ये रसायन, एलेलो रसायन के बारे में पूछ रहा है, तो एलेलो रसायन तो ये तो ठीक है, इसमें कोई दीकत नहीं है, सही है, आगे है केवल कैरमोन, केवल कैरमोन, ये भी कोई दीकत नहीं, इसमें सही है, केवल फेरिमोन, ये भी राइट है, मतलब यहाँ पर कहा जाए तो संचार के लिए जीओ द्वारा प्रयूग किये जाने वाले रसाइनी संकेत जो है यहाँ पर तीनों आपका यहाँ पर सही है ठीक है तीनों सही है तो मतलब यहाँ पर आइटेंस है आपका उप्यूक्त सभी आपका यहाँ पर राइटेंसर हो जाता है ठीक है संचार के लिए हैं पर जुरुरी पढ़ें के लिए राषा पर प्रयाग कड़ उसी वर्तिका अगर्व मिलते हैं , पहले समझते है प्रयाग कोने तो प्रयाग कड़ होते हैं जीन में क्या होता है नर युगमग होता है ठीक है यहाँ पर जिसे प्राक करो को इस तो पमक करता containment का यहाँ पढ़े होंगे आपने तो इसको यहाँ पर पढ़ लीज़ेगा और साथ ही तो यहाँ पर आपका beneath प्रागण यहाँ प्रागण कहा हिस्सा नहीं है दो कोशी के प्रागण यहाँ यहां पर पादक प्रागण यहां पर यहां पर दिया हुआ है जिसे प्राग जो होते हैं प्राग दाने में गोलाकार्फ होते हैं और 20 से 25 माइक्रो मेटर के ब्यास के सरचना होती है ठीक है यहां पर समझ गए यहां पर आइटसर आपका यवला हो जाता है ठीक तो इसका पीडिएफ आपको कहा मिल जागा तो विकी स्टडी वेवसाइट है वहाँ पर चले जाएगा वहाँ पर सर्च करके आप इसको डाउनलोड कर लिजएगा आज की क्लास इतने ही और भी बहुत सारे क्लासेस हैं जो इसको फासी डिल डला जाएगा वीडियो सभी लोग अपडिट हो जाया जोड जैये बीडियो को लाइक आइक जैप 있지 रिक्वेस्ट है आप सब से कि वीडियो वह को नहीं पता है चा